Hello students, welcome back again in science class. तो हमारा जो टॉपिक चल रहा था वो था फैक्टर जो क्लाइमेट को अफेक्ट करते हैं। और फर्स्ट जो सबसे पहले आपका फैक्टर दिया हुआ दैट इज़ द लैटिट्यूड, यानी कि किसी भी जगह या अगर हम बात कर ले कोई जो पर्टिकुलर प्लेस है वो इक्वेटर से कितनी डिस्टेंस पर है, यानी कि वो इक्वेटर से कितनी दूरी पर है, तो वो चीज़ भी उस पर्टिकुलर प्लेस के क्लाइमेट को अफेक्ट करती है। सो, सबसे पहले हमारा पॉइंट है that is the distance from the equator. Place closer to the equator are warmer than the place closer to the poles. तो ऐसी जगह जो कि आपके इक्वेटर के ज़्यादा पास होती है वो ज़्यादा गर्म होती है कंपेयर करें अगर पोलर्स रीजन के तुलना में, या ऐसी जगह जो पोलर के पास, पोलर रीजन के पास होती है उनके कंपेयर में जो प्लेस इक्वेटर लाइन के पास होते हैं वो ज़्यादा गर्म होते हैं। For example it is much warm in India than in Greenland. तो अगर हम कल बात करें कि इंडिया की और ग्रीनलैंड की, तो इंडिया ज़्यादा गर्म है क्योंकि इंडिया आपके इक्वेटर लाइन के ज़्यादा पास है, जबकि ग्रीनलैंड जो है वो पोलर्स या पोल जो है उनके पास ज़्यादा है, ठीक है, और इस वजह से वहाँ पर गर्मी ना होकर वहाँ पर ज़्यादा क्या होती है, वहाँ पर ज़्यादा विंटर या ठंड होती है। This is because the sun's ray fall directly on the equator and at an angle on the poles. और ऐसा क्या होता है कि जो आपके इक्वेटर के पास जो जगह होती है वो गर्म क्यों होती है इतनी, तो उसका रीज़न है क्योंकि जो इक्वेटर होता है उस पर डायरेक्ट या सीधे ही आ, सन की रे गिरती है, जबकि जो प्लेस पॉल्स के पास होते हैं, जो पॉल्स होते हैं उन पर आपकी सन की रेज जो होती है वो एक एंगल पे गिरती है, सीधी ना गिरकर एक एंगल पे गिरती है, जिससे क्या होता है वहाँ पर उतनी गर्मी नहीं होती है और इक्वेटर जो होता है वहाँ पर ज़्यादा गर्मी होती है या वो ज़्यादा वार्म होता है। तो पहला फैक्टर तो यही है जो आपके क्लाइमेट को अफेक्ट करता है, यानी कि लैटिट्यूड, यानी कि distance from the equator. Next है डिस्टेंस फ्रॉम द सी, मतलब कोई प्लेस समुंदर से कितनी दूरी पर है या उसकी डिस्टेंस समुंदर से कितनी है। The climate of a place is also affected by its distance from the sea. तो किसी प्लेस या जगह का क्लाइमेट इस बात से भी प्रभावित होता है कि वो जो प्लेस है या वो जो जगह है वह सी या समुंदर से कितनी दूरी पर स्थित है। As you know coastal areas are cooler than inland area. तो अगर हम बात करें ऐसे क्षेत्र या ऐसे प्लेस जो कि कोस्टल एरिया में आते हैं, यानी कि समुंदर के सीमाओं के पास लगते हैं, वो ज़्यादा ठंडे होते हैं कंपेयर टू उन एरिया से जो कि समुंदर के किनारों से दूर होते हैं। These areas are also more humid than the inland areas. और जो एरिया समुंदरों के किनारे के पास होते हैं या उनके बीचेस के पास होते हैं वो ज़्यादा ह्यूमिड होते हैं, यानी कि वहाँ की हवा के अंदर ज़्यादा पानी वाटर वेपर होता है compare to the inland areas के तुलना में। Because ऐसा क्यों होता है? The wind blowing from the sea toward the land and carries the lot of moisture. तो ऐसा क्यों होता है कि जो कोस्टल रीजन होते हैं वहाँ पर ह्यूमिड जो आपकी एयर होती है उसमें ह्यूमिडिटी ज़्यादा क्यों होती है? तो उसका रीज़न होता है क्योंकि हवा जो होती है वो समुद्रों से लैंड यानी कि ज़मीन की तरफ बहती है। इस वजह से जब हवा समुद्रों से लैंड की तरफ आती है, सी टू लैंड की तरफ मूव करती है, तो वो बहुत सारा मॉइस्चर अपने साथ लेके आ जाती है, जिससे कोस्टल रीजन जो होता है वहाँ ज़्यादा ह्यूमिडिटी होती है और वो एरिया कूल होते हैं compare to the inland area. Next हमारा है that is the altitude. तो एल्टीट्यूड क्या होता है? मतलब हाइट, या बात करें हम लेंथ, ठीक है, मतलब ज़मीन से कोई चीज़ कितनी ऊपर होगी वर्टिकली, वो उसका क्या आता है, एल्टीट्यूड आता है। एल्टीट्यूड और हाइट और the height above the sea level also affect the climate of the place. तो एल्टीट्यूड या किसी भी प्लेस की समुद्र के जो तल होता है उससे कितनी ऊंचाई है उस प्लेस की, वो वो चीज़ भी क्या होती है, आपकी अफेक्ट होती है या आपके क्लाइमेट को अफेक्ट करती है। कोई रीजन, कोई प्लेस सी लेवल से कितना ऊंचा है यानी कि उसका एल्टीट्यूड क्या है, तो वहाँ वो चीज़ भी उस एरिया के क्लाइमेट को अफेक्ट करती है। The low altitude areas like the coastal regions have moderate climate and as we rise toward the higher altitude it get colder. तो अगर हम बात करें ऐसे एरियाज में जहाँ लो एल्टीट्यूड होता है, यानी कि समुद्र तल से ऊंचाई जो उनकी होती है, सी लेवल से ऊंचाई जो होती है वो कम होती है, वो एरिया ज़्यादा मॉडरेट होते हैं यानी कि गर्म होते हैं, यानी वहाँ का क्लाइमेट ज़्यादा मॉडरेट होता है। और जैसे जैसे हम ऊपर की ओर बढ़ते हैं यानी कि एल्टीट्यूड बढ़ता है, सी लेवल से हाइट बढ़ती है, वैसे वैसे टेम्प जो रीजन होते हैं या प्लेस होते हैं वो ठंडे होते जाते हैं। यही वजह होती है कि जो माउंटेन्स होते हैं उनके ऊपर बर्फ़ जमी रहती है, क्योंकि ज़्यादा हाइट या ज़्यादा एल्टीट्यूड पर टेम्परेचर बहुत कम होता है।
It is because the air become less dense with increase in altitude. और ऐसा क्यों होता है? तो इसका रीजन होता है जैसे जैसे हाइट बढ़ती है या एल्टीट्यूड बढ़ता है, हवा जो होती है वो कम डेंस होती जाती है। अगर हम कंपेयर करें हमारे अर्थ के सरफेस के पास हवा ज़्यादा डेंस होगी और अगर इसको हम अगर 500 मीटर ऊपर जाके चेक करेंगे तो एयर जो होगी वो हमें कम डेंस मिलेगी, जिसकी वजह से वो हीट को पकड़ नहीं पाती, हीट को रोक नहीं पाती है ज़्यादा, और वहाँ पर क्या होती है, ज़्यादा सर्दी होती है या हाई एल्टीट्यूड पर ज़्यादा आपको ठंड देखने को मिलती है। तो यही रीज़न होता है कि हाई एल्टीट्यूड पर क्यों इतनी टेम्परेचर कम होता है, क्योंकि वहाँ की आपकी जो एयर होती है वो कम डेंस होती है और वो हीट को ट्रैप नहीं कर पाती, यानी कि पकड़ नहीं पाती या रोक नहीं पाती है। नेक्स्ट हमारा फैक्टर है that is the direction of prevailing wind. ठीक है, हवा की जो डायरेक्शन है वो भी क्या करती है, अफेक्ट करती है आपके क्लाइमेट को या उस पर्टिकुलर प्लेस के क्लाइमेट को। The direction of the prevailing wind from the sea या ocean side bring rain to the coastal areas and dry weather to inland area. तो हवा जो कि सी या ओशन से बहते हुए लैंड या कोस्टल एरिया की तरफ आती है वो अपने साथ बारिश लेके आती है, जबकि जो आपके इनलैंड एरिया होते हैं वो क्या होते हैं, ड्राई होते हैं। यहाँ पर या वहाँ पर वर्षा या रेन कम होती है, क्योंकि वो जो बारिश होती है वो कोस्टल एरिया पे ही ज़्यादा हो जाती है। As a result the climate of the areas near the sea is moderate. तो अगर हम बात करें जो एरिया या क्लाइमेट नज़दीक होता है किसके, आपके कोस्टल रीजन के, वो सॉरी सी सी के पास जो एरिया आपका होता है वहाँ का क्लाइमेट ज़्यादा मॉडरेट होता है अगर कंपेयर करें हम इनलैंड एरिया से। नेक्स्ट आपकी ह्यूमिडिटी जो कि क्लाइमेट को अफेक्ट करती है पर्टिकुलर प्लेस की। The amount of water vapour present in the atmosphere determinate the humidity of the place. तो यहाँ पर हमें डेफिनेशन दी गई है कि ह्यूमिडिटी क्या होती है। तो ह्यूमिडिटी कुछ नहीं होती है, आपके एयर में कितनी वाटर वेपर प्रेजेंट है या कितनी अमाउंट में वाटर वेपर प्रेजेंट है वो उस एरिया की ह्यूमिडिटी कहलाती है। अगर वाटर वेपर ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होगी तो ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगी, अगर वाटर वेपर कम अमाउंट में होगी तो ह्यूमिडिटी कम होगी। रेनी सीजन में ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, जबकि अगर बात करें हम तेज़ गर्मी या जब ज़्यादा आपका समर सीजन काफ़ी तेज़ होता है, गर्मी ज़्यादा होती है, तो उस समय ह्यूमिडिटी बहुत कम होती है, इसलिए जो हवा होती है वो बहुत ज़्यादा ड्राई होती है। तो amount of water vapour present in the air That is known as the humidity, उसको हम ह्यूमिडिटी के नाम से जानते हैं। A a drier place will have lower humidity. ऐसी जगह जो कि ड्राई होती है या सूखी होती है वहाँ पर ह्यूमिडिटी कम होती है। Place near the sea coast have greater humidity than the place far away from the sea. ऐसी जगह जो कि समुद्रों के किनारों के पास होती है या समुद्रों के पास होती है वहाँ की हवा में ज़्यादा ह्यूमिडिटी होती है, जबकि ऐसे प्लेस जो कि इन एरिया से यानी कि सी के किनारों से दूर बसे होते हैं या दूर होते हैं वहाँ की हवा में ह्यूमिडिटी कम होती है। It is also higher during the rainy season. Humidity जो होती है वो रेनी सीजन में बढ़ जाती है। माउंटेन रेंजेस, तो माउंटेन रेंजेस जो होते हैं आपके वो भी अफेक्ट करते हैं किस चीज़ को, आपके पर्टिकुलर क्लाइमेट, प्लेस के क्लाइमेट को। The amount of precipitation at a particular place is also affected by the mountain ranges. तो किसी पर्टिकुलर जगह पर कितनी वर्षा होती है ये डिपेंड करता है या अफेक्ट होती है बाय the mountain ranges, या जो पर्वतों की श्रृंखला होती है उनसे जो वर्षा होती है वो उसकी अमाउंट अफेक्ट होती है। Which act as a barrier to be prevailing the winds. Mountain जो होते हैं वो एक बैरियर के लायक बिहेव करते हैं जो कि हवा को रोक लेते हैं। Mountains cause air to rise. Mountain की वजह से क्या होता है, हवा जो होती है वो ऊपर की तरफ भी जाती है। At is right it cools and most of the moisture is condenses. और क्या होता है, जैसी हवा ऊपर जाती है, ऊपर जाके वो ठंडी हो जाती है और जितना भी मॉइस्चर होता है उस हवा में वो कंडेंस हो जाता है। As a result there is much precipitation on the windward side of the mountains causing the wet climate there. जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, उस क्षेत्र में जहाँ पर हवा आके टकरा रही है माउंटेन से और वो ठंडी होकर कंडेंस हो रही है, वहाँ पर ज़्यादा बारिश होती है और वो एरिया जो होता है वो ज़्यादा गीला होता है या वहाँ का जो क्लाइमेट होता है वो ज़्यादा वेट होता है। The condition are quite opposite on the leeward side of the mountain. जबकि जो कंडीशन होती है माउंटेन की दूसरी तरफ जहाँ पर हवा नहीं पहुँच पा रही है, हवा नहीं आ पा रही है, वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर वर्षा नहीं होती है। Which is the side facing away from the wind. ये वो साइड होती है जो कि हवा के दूसरी तरफ होती है। Relatively dry air moves down the leeward side. अगर हम बात करें जो ड्राई एयर होती है वो नीचे की तरफ जाती है, लीवर्ड के नीचे की तरफ जाती है। As a result there is a very little precipitation in the leeward side. और उसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, और जो लीवर्ड साइड होती है वहाँ पर बहुत कम वर्षा होती है।
Which has a dry climate, जिसकी वजह से वहाँ माउंटेन की उस तरफ जो क्लाइमेट होता है वो ड्राई होता है। तो ये कुछ फैक्टर थे जो आज हमने पढ़े हैं जो अफेक्ट करते हैं आपके पर्टिकुलर प्लेस के क्लाइमेट को। नेक्स्ट वीडियो में अडेप्टेशन इन एनिमल्स पढ़ेंगे, जो कि अलग-अलग क्लाइमेट की वजह से उनमें अलग-अलग टाइप के अडेप्टेशन आते हैं। So thank you and watch the video carefully.